जैसू, सबका स्वागत है आज की सहराधना में, प्रार्थना में, प्रभू आप सभी को आशिश दे और उसका अनुग्रह आप सबों पर बना रहें मेरे भाई, मेरी बहन, हम सभी बाइबिल में पढ़ते हैं शद्रक, मेशक और अबदन गो के बारे में नाम कठिन है, लेगिन दानियल की पुस्तक में, दानियल के गरंथ में आप पढ़ेंगे शद्रक, मेशक और अबदन गो ये तिनों नव्युवक प्रभू पर भैर रखने वाले, प्रभू पर श्रद्दा रखने वाले प्रभू को मानने वाले, प्रभू की आज्याओं को मानने वाले थे और वहां की राजा ने आप जानते हैं कि एक मूर्ती बनाई और कहा कि इसको सिजदा करो, इसको दंडवत करो और जो इसका आदेश नहीं मानेगा, उसे क्या करेंगे? आध की भट्टी में फिक दिया जाएगा और जब इन नव्यूकों को पता चला इन्होंने राजा की आज्या नहीं मानी और राजद्जा ग्या यह थी कि सभी लोग इस मूर्ती की अराधना करेंगे तो उन्होंने इतर दिया कि हमारा केवल एक ही परमेश्वर है और हम उसकी अराधना करेंगे तो राजा ने कहा कि तुम्हें आग की भटी में डाला जाएगा उन्होंने कहा कोई बात नहीं अगर हमारा परमेश्वर सच्चा है तो वो हमें आग की भटी से भी बचा सकता है और अगर वो नहीं भी बचाएगा तो भी राजा ये जान लो कि हम तेरे द्वारा बनाई हुई मूर्ति की अराधना नहीं करेंगे हम नहीं करेंगे राजा को क्रोध हाया गुस्था आया राजा ने कहा कि जो आग जल रही है उसे साथ गुना ज़्यादा आग करो और साथ गुना तक अधिक आग को बढ़ा दिया गया आप जानते हैं बाइबल में क्या लिखा हुआ है कि जो उन अविवकों को डालने के लिए गए थे शदरक मेशक और अबदनगों को उस आग की भटी में डालने के लिए गए थे उनमें से लोग जुलस गए आग की चपेट में आ गए इतनी भ्यानका गए लेकिन जब इनको आग की भटी में डाला गया तो क्या हुआ परमेश्वर का दूत इनके बीच में उतर आया ये प्रभू की स्तुति करने लगे और बाइबल में लिखा हुआ है उस दूत ने आग, आग की आग में उतर कर एक ठंडी हवा चलाई आग की लप्तों को दूसरी ओर कर दिया अब राजा दूर से ये देख रहा था उसने कहा की क्या हमने तीन लोगों को नहीं डाला उन्होंने कहा हाँ डाला तीन लोगों को डाला राजा ने कहा की मैं चार लोगों को देख रहा हूँ मेरे को तो चार नजर आते हैं और चौथा जो है स्वर्गदू जैस आए और तब राजा ने कहा कि इनको बाहर निकालो आप जानते हैं उन्हें बाहर निकाला गया वचन में लिखा हुआ है उनके बाल तक जुलसे नहीं थे उनके शरीर का एक बाल भी जुलसा नहीं था जो गंधा आती है बाल जुलसने की उनके शरीर में बो तक नहीं थी उन्होंने प्रभु की स्थुति की प्रभु की अराधना की और प्रभु ने उन्हें बचाया एक सुन्दर गीत गाता हुना मैं शद्रक मेशक अब्दन गोनू बल्दी अगविच पाया बल्दी अगविच आप खुदावन उत्तर बढ़ के आया शद्रक मेशक अब्दन गोनू बल्दी अगविच पाया बल्दी अगविच आप खुदावन उत्तर बढ़ के आया है ना शद्रक मेशक अबदन गोन बढ़ दियक विच पाया बढ़ दियक विच आप खुदावद उत्तर बढ़ के आया तो प्रभू स्वेम वहां पर आ गया कब होता है ये जब दिल से अरादना होती है ठीक है दिल से जब कोई चीज दिल से की जाती है दिल से पुकारा जाता है प्रभू को प्रभू उस जगा पर आ जाता है चले खड़े हो जाएं प्रार्थना करें प्रार्थना करें कि प्रभू तु हमारे बीच में आ जाओ सच्चे हिर्दे से प्रार्थना करना उसके वचन में लिखा हुआ है आत्मा और सच्चाई से उसकी अराधना करने चाहिए वैसे ही अराधकों को चाहते हैं प्रार्थना करें प्रार्थना करें प्रार्थना करें आत्मा से योई नहीं आत्मा में लब यू लोड़ लव यू दन्यवादी शो दन्यवाद धन्यवाद शो प्रार्थना करें प्रार्थना करें प्रार्थना करें प्रार्थना करें येसु तेरी आराधना सारे बंधनों को तोड़ देती है ऐसु तेरी आराधना सारे बंधनों को तोड़ देती है येसु तेरी आराधना सारों को तोड़ देती है येशु तेरी आराधना सारे बंदनों को तोड़ देती है गम की रसियों को इक पल में वो तोड़ देती है येशु तेरी आराधना सारे बंदनों को तोड़ देती है येशु तेरी आराधना सारे बंदनों को तोड़ देती है गम की रसियों को एक पल में वो तोड़ देती है येश्यो तेरी आरा दिना आमीन आमीन प्रार्ट ना करें बंदुनों को तोड़ देती है येश्यो तेरी आरा दिना सारे बंदुनों को तोड़ देती है दुख की रसियों को दुख की रसियों को वो एक पल में ही तोड़ देती है येश्यो तेरी आरा दिना सारे बंदुनों को तोड़ देती है येश्यो तेरी आरा दिना सारे बंदुनों को तोड़ देती है दुखी और सिमार जो येशु पास आएंगे सारे सुख जिन्दगी ते येशु से वो पाएंगे सारे सुख जिन्दगी ते येशु पास आएंगे दुखी और सिमार जो येशु पास आएंगे सारे सुख जिन्दगी ते येशु से वो पाएंगे सारे सुसंदगी पे येसु से रखना येसु तेरी आराधना पानी समंद रोपाचीर देती है येसु तेरी आराधना सारे बंधनों को तोड़ देती है कम की रसियों को इक पल में वो तोड़ देती है येसु तेरी आराधना सारे बंधनों को तोड़ देती है जीना तेरे साथ और मरना तेरे साथ है जिदर भी देखूं बस तेरा ही जलाल है जीना तेरे साथ हो और मरना तेरे साथ है जिदर भी देखूं बस तेरा ही जलाल है येसु तेरी आराधना त्वार स्वर्ग का खोल देती है जीना तोड़ देती है फिर से पिर से काई है कम की रसियों को दुख की रसियों को दुख की रसियों को वो एक पल में वो तोड़ देती है सारे बंदुनों को पापी और रोगी जो भी ये सुपास आएंगे पापी और रोगी जो भी ये सुपास आएंगे इमान के साथ मन को पिराएंगे ये सु तेरी आ राधना ये सु तेरी आ राधना फानी समंदुनों का धीर देते है इसु तेरी आरादिना सारे बंधनों को तोड़ देती है इसु तेरी आरादिना सारे बंधनों को तोड़ देती है इसु तेरी आरादिना सारे बंधनों को तोड़ देती है इसु तेरी आरादिना सारे बंधनों को तोड़ देती है इसु तेरी आरादिना सारे बंधनों को तोड़ देती है इसु तेरी आरादिना सारे बंधनों को तोड़ देती है आलेलूया, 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 दया कि सागर प्रभू हम पर तु दया कर दे सुथी करना प्रभुगी बंदन तोड़ने माले प्रभू सारे बंदनों को तोड़ देना आलेलूया आलेलूया हलेलूया अल्यूया आलेलुया, आलेलुया दर्शन दे दे, दू दे दे, दर्शन दे आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया अंदन तोड़ दे, दू तोड़ो, येसु तोड़ो, आलेलुया, आलेलुया चंगा कर दे, इस्टू कर दे, चंगा कर दे, आलेलुया, आलेलुया, आलेलुया तेरी मनिमा ओ मनिमा येसु मनिमा हालिलुया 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 मैं तेरे दर पे हूँ येसु आया हालिलुया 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 मैं तेरी शर्ण में येसु आया हालिलुया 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 मैं तेरे दर्शन के लिए आया मैं तुछ को ये पाने ये सु आया हालेलूया, हालेलूया, हालेलूया आलेलुया, हललुया, हलेलुया ये मेरा जुनदा है, शर्वशक हिमान है इश्वर का बेटा है, मरियमननदन है आलफा ओमेगा है आती और अन्त है बंदनों को तोड़े वो रोटी पिवो ही है येशु प्रभू है येशु मसी है वो ही जिन्ता है ईश्वर का पुत्र है वो तूसरा नहीं एक मात्र वो ही है येशु प्रभू है येशु प्रभू है हालेलुया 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 हलिलूया हलिलूया एक साथ आके जाए हलिलूया दोनों हतों को ठाएं प्रफ किस्कुती करें अच्छी अवाज में मुखो लो मुखो अच्छर प्रफ किस्कुती करें मुखो लूग के शुति करते जाएं अशीशन अनुख लैं इसकत बह रहा है अलिलुया बोलते जाएं बोलते जाएं, बोलते जाएं, मूँ खोल के, हलिलुया बोले, हलिलुया बोले, स्वर्ग दूतों की भाशा, स्वर्ग की भाशा में संबलीत हो जाएं, हलिलुया, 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 हलिलुया इन पाद के रॉक लोगितों के बादन बोपे लीके विस्जा बित्र सामार्देनाम से आलेख अलेख अल्यारह अलेलुया, अल्यार्य अल्यार्य। येशु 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 नाम मेरे दिल में येशु नाम मेरे घर में येशु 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 नाम चंगा करता येशु नाम जिन्वन देता येशु नाम येशु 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 नाम मेरे दिल में येशु नाम चंगा करता येशु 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 नाम चुटकारा देता येशु नाम जीवन देता येशु नाम चंगा करता येशु येशु नाम जीवन से वो भरता है येशु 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 नाम येशु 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 नाम दुख मिटाएं येशु नाम पंतन तूडें येशु नाम पतरू हें बगाएं येशु नाम येशु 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 नाम जीजै दिलाएं येशु नाम येशु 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 नाम आत्मा से भरता है येशु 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 नाम पश्टों को में गाता है येसू येसू नाम जीवन हम को जीता है येसू येसू नाम कितना अच्छा येसू नाम कितना मीठा येसू नाम कितना प्यारा येसू नाम येसु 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 नाम हल्लुया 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 हल्लुय बच्चे बोले ये सुनाम, सिश्टी बोले ये सुनाम, सब जन बोले ये सुनाम, अलेलुया अलेलुया, Alleluia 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 अलिवोया तोड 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 यशुक्य पवित्र सामर्थी नाम हुआ बंदन कुझ्टे बद्रूहों के लशकर तंत्र मंत्र जातु तोने अकाश की दूष्ट आत्मा कबंदन यशुक्य पवित्र सामर्थी नाम सी Right now I claim the dead you brunson feeling in my name जाओ शतामात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मात्मा हिंहे पर याथ था है घंएВ आद करिए जीवी प्रभु के सामसे उस से पवित्र वच्छन के सामसे उसके पवित्र लहुके सामसे उसके वच्छनों के सामर्थ से पवित्र पांच घावों के सामर्थ से मैं इस वक्त शेतानी दुरात्मा शक्तियों पर बदरूहों के लश्करों पर तंत्र मंत्र जादू टोने अकाश की शक्तियों पर जो प्रलोबन कारी हैं दुष्ट शक्तियां हैं प्रलोबन देती हैं मनों को विचलिफ करत प्रलोबन में डालती है येश्यु मसीख के पवित्र नाम से, उसके पवित्र बचं से, वो सारी चीज़ें जो प्रभु के सहिता के और उसकी आग्याउँ के विरुद्ध है, येश्यु मसीख के पवित्र नाम से, मैं इन Sारी बातों पर अधिकार लेता हूँ, हर वो चीज जो परमेश्वर के विरुद्ध है, परमेश्वर के पवित्र सामर्थी नाम से मैं इन सारी बद्रूहों पर अधिकार लेता हूँ I claim the deliverance and healing in the name of Jesus I bind every evil activity in the name of Jesus शेतान की सारी युक्तियों को, सारी चालों और सारे शड्यंत्रों को ये शुके पवित्र सामर्थी लहू से बान देता हूँ, आपके घरों को ब्लेस करता हूँ, आपके घरों को पवित्र लहू से बाड़ा करता हूँ परमेश्वर का वचन केता है एजेकियल नभी के ग्रंत में कि मैं आग की दिवार बनकर तुम्हारी रक्षा करूँगा वो आग की दिवार आपके घर के चारों और लगने पाएं इस कैंपस को प्रभु के अधिकार में देता हूँ, इस भवन को, इस वेदी को, इस माइक सिस्टम को, इस इंस्ट्रूमेंट को और हमारे सभी सयोगियों को, भाईशंदीब को और जितने भी क्वाइर मेंबर्स, जितने भी हमारे मीडिया पर्सनल्स और जो आप सभी लोग लोग धर्मी हैं, आप सब को परमेश्वर के हातों में देता हूँ किसी प्रकार की कोई भी दुरात्मा, शक्ती, प्रलोबनकारी, दुष्ट आत्मा आपको बहकाने न पाए, पवित्र आत्मा आपके जीवन में काम करें, जितने भी लोग यहाँ पर उपस्तित हैं, येश्यू की पवित्र रू का मशा आप लोगों पर उत्रे, येश्यू के पवित्र शामर्ती लहू से मसा हो जाओ, मसा हो जाओ, आग उत्रे, आग उत्रे, आग उत्रे, आग उत्रे, आग उत्रे, स्वर्गतवार फुल जाए, येश्यू के पवित्र नाम से, रू की आग उत्रे, रू की आग उत्रे, रू की आग उत्रे, रू की और चमतकार होने पाएं, परमेश्वर इस वेदी से आप सभी लोगों को आशीष प्रदान करें, अनुपरे प्रदान करें, येश्व की आत्मा आप लोगों पर अधिकार लें, इसलिए प्रभु के सामने अपने आप को खोल देना, अपने हिर्दे को प्रभु के सामने खोल अपने हातों को प्रभु के सामने खुला छोड़ना आत्मा की अगवाई मांगना वो आत्मा हमें परमेश्वर की ओर ले चले आपकी आत्मा को इर्दे को कानों को मूँ को नाक को हर चीज को खोले जिससे की परमेश्वर का बचन आपके हिर्दे में आपके परिवार में काम क करने पाए आएए हम दोनों हाथों को खुला छोड़ते हुए पवित्रा आत्मा के अगवाई मांगे हैं आदिशती पराशती पावनात्मा मेरे दिल में आजाओ आदिशती पराशती पावनात्मा मेरे दिल में आजाओ पावनात्मा दोनों हाथों को सीने पर लगाई आदिशती पराशती पावनात्मा मेरे दिल में आजाओ पावनात्मा आदिशती पराशती पावनात्मा मेरे दिल में आजाओ पावनात्मा आदिशती पराशती पावनात्मा मेरे मन में आजाओ पावनात्मा आदिशती पराशती पावनात्मा मेरे मन में आजाओ पावनात्मा आदिशती पराशती पावनात्मा मेरे मन में आजाओ पावनात्मा रोगियों को चंगा कर दो आदिशती पराशती पावनात्मा रोगियों को चंगा कर दे पावनात्मा आदिशक्ति हराशक्ति पावनात्मा रोगियों को चंदा कर दे पावनात्मा आदिशक्ति हराशक्ति पावनात्मा निर्बलों को बल दे दे पावनात्मा आदिशक्ति हराशक्ति पावनात्मा निर्बलों को बल दे दे पावनात्मा आदिशक्ति हराशक्ति पावनात्मा मेरे मिल को शुद्ध कर दे पावनात्मा आदिशक्ति पावनात्मा निर्बलों को शुद्ध कर दे पावनात्मा एक साथ बन जाए आदिशक्ति पावनात्मा निर्बलों को शुद्ध कर दे पावनात्मा मेरे दिल में आजाओ पावनात्मा पावनात्मा निर्बड रखा पाव नो दे तो खेझ। सभी लोग दावनात्मा निर्बलों को शुद्ध कर मेरे पीछे द Four एंग कि मैंने तेरी असीम भलाई का, और बढ़ाई का अपराद किया है, मैं अपने सब पापों से, बैर और घ्रणा करता हूँ, क्योंकि तू है मेरे इश्वर, जो मेरे पूरे प्रेम के, इतना योग है, मेरे पापों से नाराज हो जाता है, मैं यह द्रणमन करता हूँ, तेरी पवित्र किरपा से, तेरा अपराद कभी नहीं करूँगा, बाप की जोखिमों से, दूर रहूँगा, हालेलुईया, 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 य क्योंकि प्रभू तो अपने वादे का सच्छा है और वो सत्य प्रतिग्य है उसने कहा कि जहां पर दो या तीन मेरे नाम से कत्र होंगे मैं उनके बीच में हाजिर रहता हूं इतना ही नहीं कहता है कि अगर मेरा नाम लेकर तुम पिता से कुछ भी मांगो तो वह तुम्हें प तेरे साथ हूं और मैं तुझे गिरने ना दूंगा जानते हैं क्यूं क्योंकि अगर हम गिर गए तो पिता का नाम जो है नीचा हो जाएगा इसलिए प्रभू अपने पिता का नाम नीचा होने नहीं देता और इसलिए वो हमारी रक्षा करता है और हमें उंचा उठाता है ताकि हमारे जीवन में उसकी महिमा हो जाएगा। तो इस वक्त वो अपने वादे के मताबिक आपके बीच में हैं। आपकी बातों को जानता हैं, आपको सुन रहा हैं। थोड़ी देर के लिए अपनी सारी चिंताओं को भूल जाना, सारे ठाटबाट को भूल जाना। बस प्रभु की ओर दृष्टी लगाना और आनन्दित हो जाना। लोग अपनी अपनी श्रद्धा के अनुसार गिरजागर जाते हैं, मंदिर जाते हैं और अपने अपने धार में एक स्थलों पर जाते हैं माथा टेक कर चले आते हैं, सीडियों को हाथ लगा कर चूम के चले आते हैं तो कोई यहाँ पर आता है और वेदी के सामने सिर जुका कर चला जाता है और अपने अपने तरीके से प्यारे भाईयो और बहनो प्रभु का आदर करते हैं और सम्मान करते हैं प्रभु यह चाहता है कि तुम मेरी उपस्थती में विश्राम करो आपको समझ में आया? करो तुम दुनिया में कहीं भी रहो परंतों तुम मेरी उपस्थती में रहोगे तो तुम कभी भी आहारोगे नहीं मैं तुमें विजय दिलाता जाओंगा लेकिन अगर तुम मेरी उपस्थती में नहीं हो तो प्यारे भाईयों और बहनों मैं तुमें विजय दिलाने में अस इसलिए हर एक विश्वासी को, हर एक मसी को, हर एक अभिशिक्त को, हर एक चुने हुए व्यक्ति को जो विश्वास करता है कि परमेश्वर ये काम कर सकता है, जो ये विश्वास करता है कि उसकी उपस्थती में मुझे आनंद मिलता है, उसे परमेश्वर से क्या करना है, संयुक्त रहना है, उसकी हजूरी में विश्राम करना है, और मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, प्यारे भाईयों और मैंनों, आप कभी भी विफल नहीं आप देखेंगे कि परमेश्वर आपके लिए किस तरहां से इंतजाम करेगा और आपके लिए एक के बाद एक दर्वाजा खुलता जाएगा इन्सान आपके लिए दर्वाजे बंद करेगा लेकिन परमेश्वर आपके लिए खिड़कियां खोल देगा इतना ही नहीं वाइपल ये कहती है कि वो अपने स्वर्ग के जरोकों को खोलेगा और तुम्हें आशीश से भर देगा और तुम्हारे अनजल और बंडारों को वो कहता है आशीश प्रदान करेगा बोलिए अमेन हालेलुया हे प्रभू येसु आपका ये वचन मैं स्विकार करता हूँ ये मेरे जीवन में पूरा हो जाए हालेलुया थो आज का विशे प्रभू ने ये दिया और कहा कि मेरे बच्चों से ये कहना कि मैं इन्हे विजे दिलाता हूँ कहता है मैं इने विजे दिलाता हूं अगर कोई यूवक या यूवती ये कहती है कि पढ़ाई में पहला रैंक मिल गया है और मुझे सौ प्रतिशत अंक मिल गए हैं तो ये उसकी बदौलत नहीं उस विक्ति को ये कहना चाहिए कि कुछ भी हुआ है तो वो परमेश्वर के साम से पूरा हुआ है क्योंकि याकूब के पत्र में हम पढ़ते हैं द्याए एक पत्संख्या पांच में कि अगर किसी को ज्यान की कमी है तो परमेश्वर से प्रात्ना करें और जो ज्यान का भंडार उसके पास है वहां से उसे ज्यान देगा और वचन में बताता प्रग्याग परन्त में हम पढ़ते हैं कि ज्ञान की शुरुवात परमेश्वर से होती है, क्योंकि सारा सामर्थ, सारा ज्ञान परमेश्वर का है, और अगर कोई व्यक्ति अपनी परिक्षा में अच्छे अंकों से पास हो जाता है, तो ये उसकी बदोलत नहीं, परन्तु परमेश्वर के ज्ञान से वो ऐसा करने में समर्थ होता है, और बाइबल ये भी कहती है, कि परमेश्वर जिसे चाहता है, वो उसे प्रदान करता है, वो जिसे चुनता है उसे अभिशेक करता है वो जिसे चाहता है उसे भरपूर मातरा में देता है बशर्ते कि वो व्यक्ति ईश्वर को खुश करने वालों इसे बन सके अब आप को एक उधारन देता हूं मैं बाईबल से राजा सुलेमान के विशे में सुना है सुना है नहीं सुना है पढ़ा है नहीं पढ़ा है राजा सुलेमान के विशे में आप लोगों ने पढ़ा है ना जानते हैं उसके बारे में दुनिया में एक मात्र ऐसा व्यक्ति जिसे सारे विशियों का ग्यान था राजा सुलेमान, बाइबल के इतिहास में हम पढ़ते हैं, एक मात्र राजा ऐसा, जिसे परमेश्वर ने ज्ञान से भर दिया, और वो हर विशे का ज्ञान रखता था, हर विशे की नॉलेज थी, उसके पास कोई भी केस आता था, वो उसका समाधान करता था, क्यूंकि परमेश्वर ने उसे वो समझ दी थी, इतने राजाओं में से केवल एक व्यक्ति, राजा सुलेमान को ये ज्ञान प्रदान किया था, क्यूं? राजा सुलेमान ने बाइबल अमें बताती है, गाद नामक पहाड़ी पर परमेश्वर को एक हजार बलिदान अरपित किये, और परमेश्वर उसके बलिदानों से खुश हुआ, उसके अच्छे कामों से खुश हुआ, और खुश होकर परमेश्वर ने उससे कहा, कि तूने मुझे प्रसन्न किया है मैं तेरे इन यग्यों से बलिदानों से प्रसन्न हूँ मांग तू क्या मांगता है उसने कुछ नहीं मांगा शान उशौकत शोहरत नहीं मांगी लेकिन उसने कहा कि मैं इस राज्य में सबसे छोटा हूँ और मैं तेरी प्रजा पर न्याय पूर्वक शासन कर सकूँ इसलिए मुझे समझ दे, मुझे बुद्धी दे ताकि मैं तेरी इस प्रजा पर न्याय पूर्वक शासन कर सकूँ परमेश्वर ने उसे कहा कि ठीक है तुने कुछ नहीं मांगा ना सोना ना चांदी ना किसी चीज ऐसी चीज मांगी ना शोहरत मांगी तुने बुद्धी मांगी है ग्यान मांगा समझ मांगी है मैं तुझे ये तो देता हूँ इसके साथ ही मैं तुझे वो सारी चीजें भी देता हूँ इस पूरी दुनिया की धन दौलत परमेश्वर ने उसकी जोली में डाल दी प्यारे भाईयों और वेनों और वचन में लिखा है कि उसके जैसा आज तक धनी व्यक्ती नहीं था उसकी प्रग्या सुनने के लिए दक्षिन की महरानी क्या करती थी उसकी प्रग्या सुनने के लिए आया करती थी यह प्रमेश्वर है जो आपको विजय दिलाता है जो आपके साथ रहता है जो आपसे वादे करता है और अपने वादों को पूरा करता है बशर्ते की हम मैं और आप उससे connected रहें अगर प्रभू का भक्त उससे connected है तो उसके द्वारा वो बहुत सारे कामों को कर सकता है इसलिए प्यारे भाईयो और बेनो प्रभू इन दुरुबल इंसानों को इस्तिमाल करता है लोगों को चंगा करने के लिए अपनी सेवकाई करने के लिए और इस दुनिया में अपनी बातों को पूरा करने के लिए बोले अमेन हालेलुया हे प्रभू इसु मेरे जीवन में मेरे परिवार में शांती आजाए चंगाई आजाए मेरे रुके हुए काम पूरे हो जाए हालेलुया हे प्रभू इसु मेरे साथ चलने की मेरे साथ रहने की क्रपा कीजिए करपा की चिए आलेलुया एक दूसरा उधारण जब इस्राइली जन्ता युद्ध कर रही थी और मूसा उनके लिए प्रात्ना कर रहा था योश्वा की अगवाई में वे लोग युद्ध लड़ रहे थे और मूसा एक चटान पर बैठ कर प्रात्ना कर रहा था हातों को उठा जाते थे, वो नीचे गिरने लगते थे, जब तक उसके हाथ उपर रहते थे, इसराइली अरामियों पर क्या करते थे, विजय हासिल करते जाते थे, लेकिन जैसे ही मुसा के हाथ नीचे आते थे, इसराइली हारने लगते थे, कहने का मतलब यह है, कि आपकी विजय, प्यारे भाईयों और बेनों आपकी तपस्या में हैं आपके त्याग में हैं जब तक आप त्याग और तपस्या में ये हाथ उचे उठे रहेंगे परमेश्वर का ज्यान उसका सामर्थ आपके द्वारा होकर आपके परिवारों में और इस जुनिया में बहता रहेगा तो हुआ गया हारुन के भाई आकर क्या करने लगे दूसरी ओर बैठ कर उन्होंने उसके हाथ के नीचे पत्थरों की टेकनिया लगा दी और उन्होंने क्या किया मूशा ने अपने दोनों हाथ जो थे उसके उपर रख लिए और वो प्राथना करने लगा और वचन कहता है कि जब तक वो प्राथना करता रहा तब तक इसराइली युद्ध जीतते रहे यही बात परिवारों की है यही बात माता-पिता की है यही बात विश्वासी की है यही बात हर एक याजक के जीवन में होनी चाहिए यही बात एक धर्मसंगी के जीवन में होनी चाहिए आप जिसकी अगवाई करते हैं अगर आप अगवा हैं अगर आप मुख्या हैं अगर आप किसी की अगवाई करते हैं अगर आप किसी का नेत्रत्व कर रहे हैं तो आपको नेत्रत्व करने की अगवाई करने की छमता आपको सेवा करने का सामर्थ वो परमेश्वर देता है क्योंकि आप और मैं अपने आप में कुछ नहीं है जब तक परमेश्वर इन हाथ पैरों में बल ना दे आप खड़े नहीं रह सकते हैं जब तक परमेश्वर ये सामर्थ ना दे हम खड़े नहीं रह सकते हैं एक सुन्दर वचन में बताऊंगा आपको सुक्ति ग्रंथ अध्याए 21 पत संक्या 31 में अगर किसी के बास बाइबल है तो वो खोल ले और इस वचन को पड़े सुक्ति ग्रंथ अध्याए 21 पत संक्या 31 में हम पड़ते हैं कि घुड़ सवार युद्ध के लिए तैयारी करता है क्या करता है गुड़ सवार युद्ध के लिए तैयारी करता है किन्तु विजय प्रभु के हाथ में हैं गुड सवार सेना युद के दिन के लिए तैयार की जाती है किन्तु विजय प्रभु के हाथ में हैं इसलिए संत पोलुस कहता है कुरिंतियों को लिखते हुए अध्याए 15 में पहले पत्र में अध्याए 15 पत्संख्या 57 में की ईश्वर का धन्यवाद जो ईशा मसी के द्वारा आपको विजे प्रदान करता है बोलिए आमेन ताइना हाथ उठा कर वचंद और आएंगे हालेलुया घुड़सवार युद के लिए तैयार होता है पर विजे प्रबु के हाथ में है संद पॉलुस कहता है ईश्वर का धन्यवाद जो ईशा मसी के द्वारा हमें विजे प्रदान करता है हालेलुया दो विश्वासियों को ये आज अपने जीवन में वचन ग्रेंड करने की जरूरत है कि आपकी विजे आपकी सफलता आपकी उन्नती आपके बच्चों की उन्नती प्रबु के हाथ में है आप तमाम तयारी कर लीजे तमाम पैसा खर्च कर लीजे वीजा लगवान के लिए लेकिन अगर प्रबु उस योजना को सपलना करे तो वो नहीं होगी जगा जगा नौकरी ढून लीजी अगर प्रबु नहीं चाहेगा तो नहीं होगी कितनी लड़कियां देख लो कितने लड़के देख लो सब तूट जाएंगे लेकिन जिस दिन प्रबु जहां वो चाहेगा, वहीं तेरा कल्यान होगा, यह वचन मेरा नहीं है, पवित्र शास्त्र का वचन है प्यारे भाईों और बेनों, और इसको ग्रेंड करना और ले जाना अपने साथ में, और प्रभू पर भरोसा करना, इसलिए बाइबल कहती है कि तू अपनी बुद्धी, अपने सामर्थ, अपनी शक्ती पर भरोसान मत कर, अपने शरीर के बल पर भरोसा मत कर, क्योंकि यह तो फूल के समान है, धास के समान है, जो सुबा को खिलता है, तो पैर को ताप लगने से मुर्जा जाता है, यह तो मिट्टी का पुतला है, अगर तू विश्वास करना चा बोले आमेन, हालेलुईया, हालेलुईया, हे प्रभु येशु, मैं ये वचन ग्रहन करता हूं, इस वचन के द्वारा मेरे परिवार पर अधिकार लीजिये, हालेलुईया, तो दूसरा इतिहास गरंत अध्याईबीस बद संक्या सत्रा, 2nd book of chronicles chapter 20 verse 17, लेकिन तुम्हें उनके साथ लड़ना नहीं होगा, तुम वहीं खड़े रहोगे और तब तुम देखोगे कि प्रभु तुम्हें यूदा और यरुशलम की को विजय देता है, तुम मत डरो और भेभीत ना हो, कल तुम्हें उनके विरुद कुछ करना है और प् इस्राइलियों को जब रभु मरुभूमी से लेकर जा रहा था मुसा के नत्रत में उन्हें बहुत सारे कश्ट उनके सामने आए इस्राइल को बहुत सारे युद लड़ने पड़े अपने दुश्मनों के खिलाफ कई बार उसके ऊपर आकरमन हुआ चूंकि परमेश्वर ने इजराइल को चुना था चूंकि वो उनको प्यार करता था इसलिए वो उनके साथ साय के जैसे रहता था परच्षाई के जैसे रहता था और उन्हें बार बार यही धारस बंधाता था सुनिये क्या लिखा है कि लेकिन तुम्हें उनके साथ लड़ना नहीं होगा तुम वहीं पर खड़े रहोगे और तब तुम देखोगे कि प्रभू तुम्हें यूदा और यरुशलम को विजय देता है तुम मत डरो भैभीत नहो कल तुम्हें उनके विरुद कुछ करना है और प्रभू तुम्हारे साथ रहेगा कभी आपने विश्वास किया कि प्रभू मेरे साथ रहता है कभी आपने विश्वास किया इसलिए जब बच्चे प्रातना के लिए आते हैं और कहते हैं या students को जब हम seminar देते हैं कहते हैं फादर जी हमारे लिए प्रात्ना कीजिए हमारे exam होने वाले हैं प्यारे भाई प्यारी बेहन अगर आप प्रभु येश्यू को साथ लेकर जाते हैं और उससे कहते हैं कि प्रभु ये मैं नहीं परंतु ये ग्यान आप मुझे प्रदान करें आप मेरा हाथ पकड़ कर मेरा exam लिखने की कृपा करें और मुझे उस ग्यान से आप भरपूर करे मुझे स्मरन शक्ती का आत्मा प्रदान करें वैसे तो सब लोग मेहनत करते हैं लेकिन कई लोग नर्वस हो जाते हैं और exam hall में सब कुछ बूल जाते हैं प्यारे भाईयो और बेनो ऐसे समय में प्रभु को याद करना है और वो आपके साथ रहता है यूँ गेट उसकी range में रहना कभी कभी हम range में रहकर भी क्या करते हैं connect नहीं होते हैं क्यों क्योंकि हमारा डेटा वाला बटन जो है off रहता है बस यही समस्या है off रहेगा तो आपको कुछ भी नहीं मिलेगा तो कभी कभी range में रहने के बाद भी हम connect नहीं होते हैं तो परमेश्वर से हम संयुक्त होने की आवशक्ता है और क्यों है क्योंकि विजय दिलाना उन्नती दिलाना आत्मिक उन्नती देना ये परमेश्वर का काम है धन्द संपत्ती पर आशिरवाद देना ये प्रभू का काम है घर के आटा गुंदने की पराद को आशिरवाद देना ये प्रभू का काम ह कई बार मुझे phone calls मिलते हैं जब आप ये कहते हैं कि आपकी आटा गुंदने की परात को आशीश मिले आशिरवाद मिले तो हमारा दिल गदगद हो जाता है और ऐसा लगता है वास्व में हमारी आटा गुंदने की परात में प्रभु ने आशीश दे दिया है इसी तरह से खेत में बीज बोते समय किसान प्यारे भाईयों और बेहनों उस बीज को परमेश्वर के नाम पर बोए क्योंकि अंकुरों को आशिरवाद देने वाला किसान नहीं है परमेश्वर है जिसने ये पूरी दुनिया को बनाया है दफ्तर में काम करने वाला व्यक्ति जब वो अपनी कलम चलाता है न्याय देने के लिए किसी के पक्ष में या विरुद्ध में तो उस वक्त परमेश्वर को साक्षी मान कर अपनी कलम चलाना जज जब कोई निर्णे देता है तो उस वक्त परमेश्वर को सक्षी मान कर वो निर्णे दे मैं समझता हूँ कि बहुत जल्दी इस दुनिया में न्याय की विवस्था कायम हो जाएगी इतने कोट के चेरियों में आपके केसस पड़े नहीं रहेंगे जो आप चक्कर लगाते लगाते ठक चुके हैं घूस देते देते ठक चुके हैं और आपको लूटने का ठेका ले रखा है लोगों ने तारीक पे तारीक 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 पे तारीक समझिये प्यारे भाईयो और बेनो परमेश्वर में इतना सामर्त है कि वो इन तमाम लोगों के हिरदियों को बदल सकता है आप करके देखना परमेश्वर को साथ लेके देखना इसलिए मैं बार-बार आपसे कहता हूँ आपकी उन्नती, आपकी चंगाई, आपकी सफलता आपकी आशिश आपसे इतनी दूर है जितनी दूर जमीन से आपके गुठने है आपकी आशिश, आपकी उन्नती, आपकी चंगाई, आपकी नौकरी, आपके अच्छे काम, आपकी अच्छी संतती को आशिरवाद आपसे इतनी दूर है जितनी दूर जमीन से आपके गुठने है हातों को उठा लेना भोर के समय में शोगीत अध्याय दोपत संक्या 19 कहता है कि सुबा को उठकर भोर को उठकर चिलाना चिलाना प्रभू से अप्रभू के सामने अपने बच्चों की प्राण रक्षा के लिए गिडगडाना क्यूंकि आपकी संताने मूर्चित पड़ी हुई हैं आपकी संताने मूर्चित पड़ी हुई है वो भटक चुकी है शैतान उन्हें बहका चुका है उनकी प्राण रक्षा के लिए प्रभू के सामने प्यारे भाईयों और बेनों प्रभू ये कहता है कि प्रभू के सामने दुहाई देना हालेलूया हालेलूया हे प्रभू Yesu, मैं विश्वास करता हूँ, आप मुझे विजे दिलाते हैं, आज के इस पवित्र दिन में, मेरे परिवार में, मेरे जीवन में, मेरे कामकाज में, आशीश आजाए, चंगाई आजाए, आलेलूया, अब सुनिये ध्यान से, अगला वचन क्या कहता है, स्त्रोथ संख्या चबालिस पद संख्या चार कहता है क्यूंकि वे अपनी तलवार के बल देश के अधिकारी नहीं बने वे अपने बाहुबल से विजय नहीं हुए बलकि वो तेरे दाहिने हाथ तेरे बाहुबल और तेरी कृपाद्रिष्टी का परिणाम था क्यूंकि तु उनको प्यार करता था क्योंकि तू उनको प्यार करता था स्तृतकार कहता है कि कोई भी व्यक्ति अपनी तलवार के बलबुते पर विजई नहीं हुआ या उसने अपने बाहूबल से विजई नहीं पाई परंतु तू उसे प्यार करता था इसलिए तेरी कृपा से वो क्या हो गया, विजय हो गया हे मेरे इश्वर, मेरे राजा तू ही याकूब को अर्थार्त इसराइल को विजय दिलाता है वो आपको विजय दिलाता है विश्वासियों को विजय दिलाता है जो उसकी शरण जाते हैं वो उनके साथ रहता है इसलिए स्त्रोथकार कहता है कि मैं गाते बजाते हुए, वीना बजाते हुए, मैं तेरी स्थुती करूँगा, तेरा धन्यवाद करूँगा, और मैं तेरी मही मागाऊंगा ये आज क्या वचन प्रभू हमसे बातें करना चाहता है प्यारे भाईयो और मैंनो ये विजे प्रभू येसु हमें कैसे दिलाता है, हमें सोचने की आवशकता है, कि ये विजे उसने कैसे हासल की है, ये विजे उसने क्रूस के काट पर चड़ कर, मृत्यू को हरा कर, अपने दुश्मनों को शमा करके, उसने वो विजे प्राप्त की है, और वही विजे, वो हम आरे ऊपर उडेल देता है, और उस विजे से हमें आजाद करता है, हमें मुक्ति दिलाता है, हमें विजई दिलाता है, बोलिए आमेन! इसलिए गलातियों के पत्र प्रवुगा वचन ये कहता है कि मैं अब जीवित नहीं रहा बलकि मसी मुझ में जीवित है अब मैं अपने शरीर में जो जीवन जीता हूँ उसका एक मात्र प्रेरना स्रोत है इश्वर के पुत्र में विश्वास जिसने मुझे प्यार किया और मेरे लिए अपने आपको अर्पित किया इसलिए आज से आप ये कहना छोड़ दीजिए कि ये जो घर बनाया है मैंने बनाया ये गाड़ी जो खरीदी है ये मैंने खरीदी है ये मेरी गाड़ी है मेरा मेरा करते करते इंसान इस दुनिया से चला गया कभी उसका कुछ हुआ नहीं है प्यारे भाईयो और बनाया अपना अपना करते करते इंसान जो है इस प्रभू को भूल चुका है आज के बाद ये कहना कि मेरे घर में जो कुछ है ये सब उसका दिया हुआ है जिस दिन आप ये कहना शुरू कर देंगे न उस दिन प्यारे भाईयों और बेनों आपके घर में प्रबु सोने, चांदी, प्रेम, शोहरत के इतने धेर लगा देगा कि आपको संभालना मुश्किल हो जाएगा क्यों जानते हैं? क्योंकि जब हम ये कहना शुरू करते हैं कि ये मेरा नहीं ये उसका है हम विनम्रता की शुरेडी में आ जाते हैं अंकार खतम और में लगता है में की भावना चली जाती हैं और हम छोटे बनने लगते हैं परमेश्वर के हजूरी में आकर छोटे बनने का अर्थ यही है कि हे पिता हे परमेश्वर आज मेरे पास जो कुछ भी है मेरे बच्चे मेरी पत्नी मेरा पती मेरे खेत खलियान मेरी छोटी सी गाड़ी या बेल गाड़ी हो कुछ भी हो साइकल हो हे परमेश्वर धन्यवाद ये सब कुछ तेरा दिया हुआ है, अब से मुझे में मैं नहीं, बलकि वो जिन्दा है, और उसकी सहायता से, मैं सब कुछ कर सकता हूँ, जो मुझे बल प्रदान करता है, फिलिपियों का पत्र, अध्याई चार पत्संक्या, तेरा में हम पढ़ते हैं, कि जो मुझे बल प्रदान करता है, उसकी सहायता से, मैं सब कुछ कर सकता हूँ, बोलिए आमेन, हालेलुईया, हालेलुईया, हे प्रभु येसु, मेरे जीवन में, मेरे परिवार में, आपकी मर्जी पूरी हो जाए, हालेलुईया, तो वो प्रभु आपसे ये कहता है, जिसके अधिकार में सब कुछ है, जो विजे दिलाता है, कि आप अपने परिवारों को, प्रभु को समर्पित करें, इन हातों को उठाएं, मैं आपको विश्मास दिलाता हूँ, कि प्रभु के हाथ में, शून्य को हंड्रेड में बदलने की ताकत है, प्रभु के पास इतना सामर्थ है, कि वो कुछ नहीं से सब कुछ बना सकता है, अगर किसी की हालत ऐसी हो चुकी है, कि वो लाचार है, बहुत जादा गरीब है, और बहुत जादा कर्ज में डूब गया है, अब कोई रास्ता नजर नहीं आता, तो विश्वास करना और प्रभु के दिन के लिए इंतजार करना, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, यूं ही नहीं, परन्तु बाइबल हमें बताती है, जो प्रमान बाइबल हमें देती है, उनके जरिये मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ, कि परमेश्वर आपके घर में प्यारे भाईयो और बैनो जैसे उसने अयूब से कहा, कि तू अपने धन संपत्ती को दूल का धेर समझ, और देख मैं तेरे घर में सोने चांदी के धेर लगा दूँगा, कहता है कि तू अपने धन को क्या समझ, धूल का धेर समझ, तू ये मत कहें कि मेरे पास सोना है, चांदी है, धन है, संपत्ती है, मुझे तो किसी बात की कमी नहीं, मैं तो खापी सकता हूँ, ऐश कर सकता हूँ, बाइबल जानते हैं क्या कहती है, इश्वर का वरदान क्या है, इश्वर का वरदान है, जब तक आप खापी सकते हैं, वो इश्वर का वरदान है, जो इनसान खापी सकता है, सबसे बड़ा वरदान है, प्यारे भाईयो और मैंनों, कभी स्वास्त अच्छा नहीं होता है, तो हम खापी नहीं सकते हैं वो दिन बड़े कष्टदाई होते हैं आपका मन करता है खाने को लेकिन आप खानी सकते हैng और बाइबल के कहती जब तक व्यक्ति खापी सकता है तब तक सबसे बड़ा वरदान उसके लिए वो है, कोई और वरदान नहीं है जब तक आपकी सांसें चलती है तब तक आपके लिए एक पहलवान के लिए जब तक उसकी उम्र होती है तो बड़ा लंबा चोड़ा सीना निकाल के गुमता फिरता है बाइसेप्स दिखाएगा ये दिखाएगा आजकल के जो फैशन है प्रभू क्या कहता है ठीक है बेटा कोई बात नहीं जब तक तु खापी सकता है न तब तक ठीक है एक दिन आएगा जब तु खाने के लिए तरसेगा इसलिए प्रभू कहता है साबधान साबधान वर्तमान समय का पूरा पूरा लाब उठा ले तु जमाने के इन सारी चीजों को चिनको देख कर तु समझ जा कि आगे क्या होने वाला है क्या बीतने वाला है कोई भी व्यक्ती अपने आप पर अहंकार न करे घमंड न करे परन्तु ये कहे कि आज से मेरे घर में जो कुछ भी है परमेश्वर का दिया हुआ है और मैं उसकी बदॉलत आज यहाँ पर पहुंचा हूँ एक नास्तिक को भी ईश्वर में विश्वास करना होगा एक ना एक दिन एक विक्ति था और वो कहने लगा क्या फाइदा यह सब सुनने से समझने से क्योंकि येश्व मसी तो आकर चले गए जैसा उनके जमाने में था आज भी वैसा ही है कुछ परक तो पड़ा नहीं है कुछ परक तो पड़ा नहीं है जैसे येश्व मसी के जमाने में लोग रहते थे आज तो उससे भी ज़्यादा खराब रहते हैं वो विक्ति विश्वास नहीं करता था दूसरे विक्ति ने उसे समझाने की कोशिश की और कहा भाई साब इस दुनिया में अनेक परकार के महंगे महंगे साबुन मिलते हैं अगर आप दुकान पर जाओगे तो आप वहाँ से अच्छे अच्छे साबुन खरीद के ले आ सकते हो और आप उनसे स्नान कर सकते हो इतने साबुन होने के बावजूद भी फिर भी लोग गंदे क्यों रहते हैं फिर भी लोग गंदे क्यों रहते हैं प्यारे भाईयों और मैंनों कहने का मतलब यह है कि जब तक आप किसी चीज का इस्तेमाल नहीं करते, उसे अपने जीवन में धारन नहीं करते, उसे आत्मसात नहीं करते, आपके जीवन में वो चीज कुछ भी बदलाव नहीं ला सकती, कोई परिवर्तन नहीं आ सकता. येशु मसी आया, बाइबल कहती, जितनों ने उसको स्विकार किया, जितनों ने उसको छुआ, जितनों ने उसको सुना, जितनों ने उसको अपनाया, उनको क्या मिला? उद्धार मिला, मुक्ती मिली, उनके घर अच्छे हो गए, और वो चंगे हो गए, लेकिन जिनों ने उस तो साबुन तो दुकान में रखा ही रहेगा ना है वही आज हम लोगों की वी दश्या है कि हमें प्रभु के इस वच्छन को ना केवल खाने की जरूरत है इसे डाइज़स्ट करने की जरूरत है खाते तो सब हैं लेकिन पचा नहीं पाते हैं दाइजस्ट नहीं होता है अभी आप सुनके जाएंगे इस चार दिवारी से निकलेंगे और फिर से वही काम करेंगे फिर से आप वही काम करेंगे पिछले दिनों एक भाई कह रहा था था फादर जी क्या फाइदा हम लोग चर्च से बाहर निकलते हैं और फिर से वही लड़ाई जगरा शुरू हो जाता है फिर से वही मूँ गंदा हो जाता है यारे भाईयो और बेनो ज़रा कोशिश करिए सोचने की कि जिस मूँ से आप प्रभु का नाम लेते हैं उसी से गाली गलोज करते हैं उसी से लोगों को काटने वाली भाषा बोलते हैं उसी से दिन भर आप मूँ गंदा करते हैं मूँ में राम बगल में छुरी रखते हैं ऐसी भक्ती ऐसी धारमिक्ता से क्या फाइदा है ऐसी भक्ती और ऐसी धारमिक्ता से क्या फाइदा है जिस जुबान से हम परमेश्वर की हजूरी में आकर उसकी महिमा करते हैं उसका आदर करते हैं उसका सम्मान करते हैं इस जुबान से प्यारे भाईयों और मैंनों दूसरों के लिए आशिरवाद निकलना चाहिए आशिरवाद देंगे तो आशिरवाद मिलेगा, प्यार देंगे तो प्यार मिलेगा, गाली देंगे तो गाली मिलेगी, किसी पर दोश लगाएंगे तो कल तुम्हारे उपर भी दोश लगाया जाएगा, आज किसी का छीनेंगे तो कल तुम्हारा भी कोई न कोई छीन कर ले ज इसलिए परमेश्वर ये कहता है कि तुम मेरी उपस्तिती में विश्वराम करो और मुझ से सीखो क्योंकि मैं स्वभाव से विनम्र हूँ, मैं तुम्हें विजय दिलाता हूँ मेरा दाहिना हाथ तुम्हें विजय दिलाता है और मैं अपने दाहिने हाथ से तुमारी रक्षा करता हूँ याकूब के ग्रंत द्याए एक वद संक्या 5 में हम पढ़ते हैं कि इश्वर खुले हाथों खुशी खुशी सब कुछ देता है बोलिए आमेन दाइना हाथ उठा कर अंगिकार करेंगे प्रभु का वचन कहता है कि इश्वर खुले हाथों और खुशी से सबों को देता है हालेलुईया प्रभु येश्व कहते हैं मति का सूसमाचार अध्याए साथ पत संक्या 11 स्वर्गिय पिता अच्छी चीजें देता है हालेलुईया यदि तुम विश्वास करते हो प्रभु ये कहता है कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझ में है मेरी शिक्षा मेरी अपनी नहीं बलकि उसकी है जिसने मुझे भेजा है यदि मुझ में विश्वास करोगे तुम मुझ से भी महान काम करोगे हालेलुईया तो परमेश्वर जो खुले हातों देता और सबों को देता है कहता है कि और तुम ये विश्वास करो कि मैं पिता में हूँ और पिता मुझ में है तो तुम वो काम करोगे मुझ से भी महान काम करोगे कहता है यह उसका वादा है शायद हम असमर्थ हो जाते हैं इन सारी बातों को विश्वास करने में और हम अपनी ही बातों में प्यारे भाईयो और बेहनों फस जाते हैं अपने ही जाल में हम फस जाते हैं अपने ही बुनी हुई बातों में अपनी ही बातों में हम फस जाते हैं इसलिए पॉलूस कहता है कि मेरे लिए सबसे बड़ी बात इसलिए आप में से बहुंत सारे लोग जो यहां पर आए हैं चंगाई लेने के लिए आए हैं मैं जानता हूं कि आप चंगाई की खोज में आए हैं इस तरह से एक डॉक्टर आपसे प्यारे भाईयो और मैंनों कहता है ये लोग गोलिया तीन-चार ये सुबा खाना, चाम को खाना, दोपैर को खालेना और तीन दिन खाना, तीन दिन के बाद दिखाना, तीन दिन के बाद वो जाता ही नहीं दिखाने के लिए क्योंकि वो अप आपने आपको स्वस्त महसूस करता, प्रभू भी तो यही कह रहा है आपसे, प्रभू भी तो यही कह रहा है, पर अप विश्वास नहीं करते हैं, डॉक्टर पर आपको विश्वास है, और आपको गोली खा लेते हैं, यहां पर भी तो प्रभू अपना वचन दे रहा है आप कह रहा है, आपको बचन खिला रहा है, आपकी आत्मा का भोजन आपको वो दे रहा है, विश्वास कर, तुम महीमा देखेगा, मुझ में विश्वास कर, तो मुझ से भी महान और बड़े-बड़े काम करेगा, मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ विश्वास करना तो आपके जीवन में चिन प्रकड होंगे चमतकार होंगे प्यारे भाईयों और बेनों और संत पौलुस कहता है फिलिपियों को अध्याई तीन पत संक्यादस में मैं चाहता हूँ कि मैं मसी को जान लूँ उनके पुनरुथान के सामर्त को अनुभव करूँ और मृत्यू में उनके सद्रश्य बनकर उनके दुख भोक का मैं सहभागी बन जाऊँ पौलुस ने प्रभु येश्व को जाना उसने अनुभव किया जब उसने अनुभव किया तो उसके शरीर में बड़ा कष्ट था जब वो सह रहा था तो पौलुस प्यारे भाईयो और मैंनों कहने लगता है कि प्रभु ये जो मेरे शरीर में काटा चुबा हुआ है मैं कितना चाहता हूँ कि ये निकल जाए मैं कितना चाहता हूँ कि ये दुख मुझे से दूर हो जाए लेकिन मैं जानता हूँ कि तेरी कृपा मेरे लिए परयापत है और उस कृपा से मैं सब कुछ कर सकता हूँ क्योंकि तू मुझे में जीवित रहता है आईए हम प्राथना करेंगे इस वक्त हम चंगाई की प्राथना में भाग लेंगे आने वाला एक से डेड़ घंटा प्यारे भाईयो और बेनो हम प्रभु की हजूरी में अपने बंधनों को तोड़ने के लिए प्राथना करें और प्रभु आपको और आपकी संतानों को आपके बच्चों को आशीश प्रदान करें और याद रखें कि परमेश्वर आपको विजय दिलाता है आपकी उन्नती परमेश्वर के हाथ में है आपकी सफलता परमेश्वर के हाथ में आपकी बेटी के लिए अच्छा वर का इंतजाम प्रभू के हाथ में है connect हो जाना बस उससे संयुक्त हो जाना उसके network में आ जाना और अपने आपको connect कर लेना और वचन के अनुसार चलना divine helpers की खोज में रहना वो आपकी अगवाई करेंगे श्वर्ग दूद आपके आगे आगे चलेंगे वो कहता मैं इनके तुमारे आगे भेजूँगा वो रास्ते में यात्रा के समय तुमें संरक्षन प्रदान करेंगे और वो तुमें बताएंगे तोबित के गरंत में हम पढ़ते हैं कि किस तरह से तोबित को रफाईल दूत मार्ग दर्शन करता रहा और बताता रहा इसी तरह से वो आपके जीवन में भी काम करेगा आई हम सब खड़े हो जाएं और इस वक्त हम चंगाई की प्राथना में आगे बढ़ेंगे खाली बरतन रूँ से भर दे रूह का चश्मा जाहिर कर दे अपने रूँ के जोर से तोड़ दे तोड़े मेरे सारे बंगन तोड़े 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 मेरे सारे बंदन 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 तोड़े तोड़े मेरे स खाली बरतन रू से भर दे, रूह का तश्मा चाहिर कर दे, अपने रूह के जोर से तोड़ दे, तोड़ दे, मैं सारे बंकल कोड़ दे मैं हूपर में शर का मंदिर, इस जगा तू हो जहा दिर, अपने रूपे तोड़ से खोड़ दे, तोड़े, तोड़े, मेरे सारे बंधन, तोड़े, तोड़े कर्मजद तू मेरी हर दम, कर्मजद तू मेरी, हर द मेरा हर एक जक्न, आज मुझे तोड़े मेरे सारे बंधन, तोड़े, तोड़े, मेरे सारे बंधन, तोड़े सालियां बजाते हुए गाते जाए गाते जाए प्रभ ये सुके नाम पर हर बंधन तोड़े तोड़े, तोड़े, मेरे सारे बंधन, तोड़े, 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 मेरे सारे बंधन, तोड़े हालेलुया, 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 हाल येसु आईये मेरे दिल में ये सु आजा मेरे घर में हालेलूया आमें मेरे पापों से मुक्ति दे दे मेरे रोगों को चंका कर मेरे शरीर में चले आये, मेरी आत्मा में उतराये हालुया, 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 अंधों को अक्य देना, भूंगों को बोले देना, हालुया, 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 हालुया आते जाओ प्रभू की सुती करते जाओ लीनो जाओ प्रभू में लिसु दया साकर तुम महान है अमारे उपर दया कर दे हालेलूया हालेलूया हालेलूया, हालेलूया हालेलूया, हालेलूया आमेलूया, हालेलूया उतराइए, उतराइए, अवित्रास्मा उतराइए, आमेलूया ये सुपी आशिश, इस समय उतर रही है, स्वर्ब कुल गया, आशिश उतरी, तेरे नाम की महिमा हुई तू भर दे, हमें भर दे, तेरे बूहु से हमें भर दे तू भर दे, हमें भर दे, तू भर दे, हमें भर दे मेरा जीवन ये सुपदल है, हालिलूया आलिलूया, आलिलूया आलेलुया, आलेलुया प्रभु के आत्समा इस समय उत्तर नहाँ है, वर्ण द्वार खुल गया हालेलुया, हालेलुया हालेलुया, हालेलुया दोना हातों को उठाके तारिव करो परमेश्वर की द्वूया हालेलुया, हालेलुया छूले, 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 सक्च ंम लोच छूले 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 तेरी मैं महरातना सुनी सुनी हालिलुया ए गुंगे बहरे की दुष्ट आत्मा येश्यु के सामर्ति नाम से तुझे आदेश देता हूं तु इस वक्त इन शरीरों को छोड़ कर निकल और कुरूस के नीचे बन जाया वोले अमेन प्रभु येश्यु मसीगे सामर्ति नाम से रखत स्राओ की दुष्ट आत्मा आपके शरीर से निकल कर कुरूस के नीचे जल के राख हो जाये खाई पिलाए के दुष्ट आत्मा येश्यु के पवित्र सामर्ति लहू से इस वक्त आपके शरीर से निकले और कुरूस के नीचे जल के राख हो जाये प्रभु येश्यु ने कहा अपना हाथ बढ़ाओ और सुखे हाथ वाले ने अपना हाथ बढ़ाया और उसका हाथ अच्छा हो गया प्यारे भाई प्यारी बहन अपना हाथ बढ़ा देना आपको जो भी समस्या है चिंता है प्रभु के सामने समर्पित हो जाना प्रभु के पास हर एक चीज का इलाज है क्योंकि उसे हमारे भाग्य पर, हमारे जीवन पर और मृत्य उपर अधिकार है आपकी संतानों पर, आपके बच्छों पर, आपके भविश्य पर, आपके वर्तमान पर वो आपके भाग्य की रेखाओं को बदल सकता है वो कहता है मैं तुमारा भाग्य पलट दूँगा यदि तुम विश्वास करो तो मेरी महिमा देखोगे प्यारे भाई, प्यारी बेन, बहुत से लोग जो अविश्वास के कारण मर चुके हैं और मर रहे हैं प्रभु के बास लोट के चले आना यह आपकी चंगाई का समय है, बंदन तूट रहे हैं कोई है जिसे प्रभु इस वक्त खाय पिलाई की दुष्ट आत्मा से आजाद कर रहे हैं We healed in the name of Jesus, we cleanse in the name of Jesus येश्यू के पवित्र सामर्ती नाम से चंगे हो जाओ, चंगे हो जाओ Be healed, Be healed, अजाद हो जाओ, अजाद हो जाओ, बच्पन के पापों से Pre-natal experience से, हर प्रकार के, जो पुराने पूर्वदों से चली आई, निरर्थक जीवन चरिया से अजाद करता है, येश्यू मसी आपको अजाद करता है, वो आपको विजय दिलाता है आपके बच्चों को विजय दिलाता है, समर्पित होते जाना, प्यारे भाई, प्यारी बहन, कैंसर की दुष्ट आत्मा आपके शरीर को छोड़ कर इस वक्त निकले फादर वॉल्टर के लिए प्रात्ना करते हैं, येश्यू तेरा लहू, तेरे दास की उस जगापन पैंक्रियास पर लगाता हूँ, उसे चंगाई और छुटकारा प्रदान कर तुने हिज किया को 15 वर्ष का जीवन और दिया, तु अपने इस दास को संपून चंगाई प्रदान कर उस डॉक्टर को जो इलाज करते हैं उसको तेरे हातों में देता हूँ प्रभू उन औशदियों को जो ग्रेंड कर रहे हैं उन्हें तेरे हातों में देता हूँ ऐसे तमाम लोग जो अस्पतालों में रोगशया पर हैं प्रभू जो इलाज करा रहे हैं, जो लाइलाज बिमारियों से पेड़ित हैं, इस वक्त प्रभू उन पर देया कर जो कैंसर से पेड़ित हैं प्रभू, हे प्रभू उन तमाम लोगों को जो लकवे से, रसॉलियों से, गर्ब के बंदन से, हिर्दे के रोग से, लीवर के कैंसर से, याईकल जयसी बिमारियों से पिड़ित हैं यह प्रभु देयाकर वैरिकोसी ड्से जो पिड़ित है इनकी नसों में तेरा प 한वित्र लहू बैने दे अलेलुया, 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 अल हर प्रकार की बुराई आज प्रभू के सामने कुबूल करना और त्याग देना और कैना कि प्रभू में आपका बेटा हूं रभू मैं आपकी बेटी हूं आप मुझे विजे दिलाते हैं मुझ पर दया कर मेरे रोगों को चंगा कर मेरे शरीर को छूले स्पर्ष कर दे मेरी हड़िया छीज रही है मैं अपने दुखों के कारण करा रहा हूं मुझ पर दया कर अपने दोनों हाथों को सिर पे लगा लेना अगर किसी को सिर्दर्द हो रहा है इस वक्त, सर्वाइकल का प्रॉब्लम है, येश्यू के पवित्र नाम से, सिर्दर्द की दुष्ट आत्मा, सर्वाइकल की दुष्ट आत्मा, ब्रेन टूमर की दुष्ट आत्मा, येश्यू के सामर्ती नाम से आदेश देताओं, राइट दिसे मसा करे, शुद करे, पवित्र करे रोगी हो मैं, अपनी हजूरी से चूँ मुझे रोगी हो मैं, अपनी हजूरी से मेरी जाको, मेरी रूप को, मेरे बतन को चूँ मेरी जाको, मेरी रूप को, मेरे बतन को चूँ मेरी जाको, मेरी रूप को, मेरे बदन को छूँ छूँ मुझे जैसा वे हो अपनी हजूरी से छूँ मुझे जैसा वे हो अपनी हजूरी से एक गरम एहसास आपके शरीर में आपको हो रहा है बहुतों को इस वक्त पसीना आ रहा है बहुत सारे लुगों को शरीर में जञजनाहट हो रही है बहुत सारे लोगों को शरीर में अच्छानक जटका महसूस हुआ होगा ये प्रभू का स्पर्श है महसूस करते जाना, रिसीव करते जाना, अनोइंटिंग Many of you are being healed from all the infirmities लाइलाज बिमारियों से प्रभू आपको अजाद करना कोई है जो फेपड के infection से प्रभू ये शू आपको अजाद करता है फेपड के infection से ये शू का ये पवित्र लहू अपने शरीर पर लगाना और अपने आपको चंगा महसूस करना और प्रभू का धन्यवाद करना You are healed in the name of Jesus ये शू के पवित्र शामर्थी नाम से जितने भी लोग इस वक्त रोगशया पर हैं लखवे से प्रेड़ित हैं चल फिर नहीं सकते हैं बोल नहीं सकते हैं सुन नहीं सकते हैं और देख नहीं सकते हैं येश्जु के पवित्र सामर्थी नाम से आपको ब्लेस करता हूँ बोलिए आमेन, हालेलुईया, इस वक्त मैं आपके उपर हाथ रख कर प्रात्ना करूंगा विश्वास करना की प्रबु का वो सामर्थ जो उसके अंदर से निकला, जब रक्त स्रावफिडित स्त्री ने उसका पल्ला चुआ और येशु ने मैसूस किया कि उसके अंदर से एक शक्ती निकली है जिसके द्वारा रक्त स्रावफिडिता चंगी हो गई है वैसे ही आप भी इस वक्त जब लेहन प्रेयर होती है तो मैसूस करना कि प्रभु ने आपको चुआ है, स्पर्श किया है आपके शरीर में जहां कहीं भी बिमारी है, रोग है, चिंता है, कोई भी कमी घटी है, समर्पित करना और स्विकार करना, अंगीकार करना जैसे रक्त स् पिडिता ने अंगीकार किया और विश्वास किया, कि वो चंगी हो गई है, you will be healed, आप चंगे हो जाएंगे, आप चंगे हो जाएंगे आत्मा मंदे राता, अवित्रात्मा मंदे राता पेंचे कोज के दिन समा, आत्मा मंदे राता पेंचे कोज के दिन समा, आत्मा मंदे राता एक साथ आत्मा मंदे राता, अवित्रात्मा मंदे राता ओ हालेलुया आत्मा मंदे राता पेंचे कोज के दिन समा, आत्मा मंदे राता पेंचे कोज के दिन समा, आत्मा मंदे राता पेंचे कोज के दिन समा, आत्मा मंदे राता अन्धे दिन समा, आत्मा मंदे राता अन्धे देखते हैं, अन्धे देखते हैं, ओ आलेलुया अन्धे देखते हैं, अन्धे देखते हैं येसु मसी के नाम से अन्धे देखते हैं, ओ आलेलुया तालिया बनाकि वेगा अत्मा मंदे राता परित्रात्मा अम परित्रात्मा लंगडे चलते हैं लंगडे चलते हैं लंगडे चलते हैं ओ हालिलूया लंगडे दिल नीचे, लंगडे दिल नीचे, येशु मसी के नाम से लंगडे चलते हैं येशु मसी ये लंगडे चलते हैं आत्मा मंड राता, आलेलूया आत्मा मंड राता, सब चन मिलकर गाएंगे आत्मा मंड राता, पवित्रा आत्मा मंड राता वो मिलकर गाएं आत्मा मंड राता, आत्मा मंड राता, आत्मा मंड राता कहरे सुनते हैं, कहरे सुनते हैं पेहरे सुनते हैं पेहरे सुनते हैं ओ आलिलुया ये सु मसी की नाम से पेहरे सुनते हैं ओ आलिलुया ये सु मसी की नाम से आलिलुया आत्मा मंद रखा पेंचे पोस की दिन समा आत्मा मंद रखा पेंचे पोस की दिन समा पेंते कोज के दिन समा आत्मा मंद राता पेंते कोज के दिन समा आत्मा मंद राता फूंगे बोलते हैं फूंगे बोलते हैं वालिलुया येसु मसी के नाम से तूंगे बोलते हैं वालेलुया येसु मसी के नाम से तूंगे बोलते हैं आत्तमा मंद राता आत्तमा मंद राता पेंते गोस्व के दिन समार आत्तमा मंद राता आपिपरात्मा आलेलुया आत्मा बंड रता ओचीजस आपिपरात्मा बंड रता पैंते कोष के दिन समान आत्मा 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 बंड रता पैंते कोष के पेंते कोज के दिन समान लंगडे चलते हैं येशु के नाम से येशु मसी के नाम से सालिया बजा के बाएं आस्मा मंड़ रता पाविष्ट आत्मा वो मिलकर जाएं आलेलूया बाएं आस्मा मंड़ रता पाविष्ट आत्मा स्वर्क द्वार ठोर्ट अपा तेली महिमा प्रकड होने ली जिये तेरे लोगों के बीच में इस समय आशे माद उत्रे येशु के नाम से लट्गर दी हीलिंग, टेलबरेंट, फावर, फावर अविष्ट आत्मा प्रकड आत्मा येश्ट आत्मा येश्ट आत्मा अविष्ट आत्मा fire, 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 fire of the Holy Ghost let us be anointed in mighty healings, deliverance, mighty healings and deliverance in the mighty name of Jesus प्रभु का मिश्यक यहां पर बहरा है आत्मा वै आत्मा पेंते गोश्के दिन समान यहां पर मंडरा रहा है अपने आखे बंद रखें और काते जाएं येसु के नाम से पेंते खोश्के आत्मा मंडराचा हो हालेलूया पेंते खोश्के आसमा मंड़े राका दर वित रास्मा आसमा आसमा मंड़े राका Oh haleluya येसु मसीके नामसे आत्मा मंद रता येसु मसीके नामसे आलेलुया येसु मसीके नामसे आत्मा मंड राता, माने कुम सीखे आलेलुया, आत्मा मंड राता आलेलुया, येसु के नाम से प्रार्थना करें, आँखें बंद रखें, प्रार्थना करें ब्रहु मेरे हालातों को बदलिये, मेरे शरीर के हालातों को बदलिये मेरी आत्मा में उतराई प्रभुजी मेरे हालातों को बदलिये, मेरा जीवन बदले मेरा तन्मन बदले मेरा सब कुछ बदल दे येशू प्रार्थना करे मेरा घर बदलो येशू मेरे बच्चों को बदलो मेरे पती को बदलो मेरी पत्नी को बदलो प्रार्थना करे यदि आपका पती शराबी ये शराबी बदी के लिए प्रार्थना करे आपके बच्चे सुनते नहीं हैं गलत संगती में गलत रास्ते पर हैं वासना या नश्रे में हैं प्रार्थना करें उनके लिए समय येसु उनको बदलिए येसु बदलिए प्रभु येसु ने कहा मैं सब कुछ नया बना देता हूँ मैं सब कुछ नया बना देता हूँ मैं सब कुछ नया बना देता हूँ कहें प्रभुजी तू ने कहा मैं सब कुछ नया बना देता हूँ मेरे जीवन में, मेरे परिवार में सब कुछ नया बना ये और पुरानी बातों को तेरे पवित्र लहु से धोक शुत आर पवित्र गड़े येशु, प्रार्थन करे प्रार्थन गड़े प्रार्थन करे येशु ने कहा मैं सब कुछ नहीं बना देता आपके जीवन में जो पुराना है येशु से नया बनाने के लिए समय थयार है येशु नया बनाने के लिए थयार है हालिलूया येशु के करीब आईए येशु के करीब आईए प्रार्थना करें ये सुक के करीब आई प्रार्थना करें आखें बंद रखें प्रभु की आवाज सुनें प्रभु ने कहा जो मेरे पास आता मैं उसे कभी नहीं ठुक राऊंगा प्रार्थना करें अंनिवान देश्वा प्रशिली बारें यारंद राला ला लाट आए लाट राट आए लाट आए लाट आए लाट आए लाट आए लोट या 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 लोट य लाट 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 दुनिया की भीड में क्यों खो रहा मिलेगा कुछ बीना फल जो बो रहा दुनिया की भीड में क्यूं खो रहा मिलेगा कुछ बीना फल जो बो रहा तू बेटे घर लाट आ आ बेटे घर लाट आ आ बेटे घर लाट आ आ बेटे घर लाट आ मैं ढूड़ू उस भेड़े को जो खो गई गुनाहों की जेल में बंद हो गई मैं ढूड़ू उस भेड़े को जो खो गई गुनाहों की जेल में बंद हो गई मैं ढूड़ू उस भेड़े को जो खो गई गुनाहों की जेल में बंद हो गई मैं ढूड़ू उस भेड़े को जो खो गई गुनाहों की जेल में बंद हो गई तू आजा घर लाट आ आ बेटे घर लाट आ तू आजा घर लाट आ आपे देखरे लाट आ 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 लौट। आ, लौट। आ, लौट। लाट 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 अपने आखें बंद रखें अपने हाथों को खोलें प्रव आपको लौटने के लिए बुलाते हैं प्रव आज आपको आवाज दे रहें आए बेटी आए मेरी बेटी लौट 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 में वे बिचार में चोरी जूट लालच फोन अशलीलता बुरी संगती में हो ओ वो दयालू पिता आज आपको आवाज देकर पूछ रहा है मेरे बेटे मेरी बेटी तुम कहाँ हो वेर आर यू तुम कहाँ हो वचन में प्रभु कहते हैं मानव पुत्र जो खो गया था उसे ढूंडने और बचाने आता है ये इशु आपके करीब आएं कहीं ऐसा नहों कि इशु आकर चले जाएं और आप उसके पास लोट करना हैं प्रार्थ न करें प्रभु मैं तेरे पास आता हूं प्रभु ये इशु ने कहा जो मेरे पास आता है मैं उसे कभी नहीं ठुकराऊंगा कभी नहीं इस समय प्रभु के सामने सब लोग खड़े हो जाओं सब लोग खड़े हो जाओं जल्दी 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 और प्रभु के करीब आओं अपनी हातों को खोले आखे बंद रखे प्रबु आपको आवाज दे रहे हैं लोटा लोटा मेरे भाई लोटा मेरी बहें अपने हातों को येशु की और बढ़ाई पढ़ादो येशु की और अपने हातों आज प्रबु की आवाज को आप सुने और जवाब दे दुनिया की भीड में क्यूं को रहा मिलेगा कुछ बीना फल जो बो रहा दुनिया की भीड में क्यूं हो रहा मिलेगा कुछ बीना फल जो बो रहा लाट आ लाट आ लाट आ लाट आ चलेए प्रम के पास लाट आ Tol लॉट आ, लॉट आ, लॉट आ, आ बेटे घर लॉट आ, आ बेटे घर लॉट आ, लौट आए क्योंकि ये दिन बुरे हैं अपनी आखों को प्रभु की ओर लगाएं इस वेदी के ओपर देखें इस परमपरशाद की ओर देखें इस रोटी की ओर देखें जहां पर प्रभु येशु विराजमान है और आपको सुपर्श करता है चंगाई प्रदान कर रहा है उसकी दया की किरने आपकी ओर बह रही है वो अपने दास के ध्वारा अपनी वानी को सच प्रमानित करता है आप में से बहुत सरी लोगों को बदरूहों से प्रभु ने आजाद किया है आज आप चंगे हो गए हैं आप चंगे हो गए हैं शानती प्राप्त कर आप अपने घर जाएंगे येश्यू के पवित्र सामर्थी नाम से मैं आपको सारी बदरूहों के लशकरों से हर प्रकार की बेचैनी से हर प्रकार की अनिद्रा से हर प्रकार के नशे से हर प्रकार की इर्श या द्वेश ग्रणा हर प्रकार के वेविचार अशलीलता से लोब लालच से पेटूपन की दुष्ट आत्मा से येश्चु के पवित्र सामर्थी नाम से आपको अज़ाद करता हूँ गोठना टेकेंगे दोनों हातों को उठाएं मैं तमाम लोगों को याद करता हूँ जिने प्राथना की जरूरत है इस वेदी पर समार्पेद करता हूँ प्रभू येश्चु जो डॉक्टरों का डॉक्टर वैतियों का वैति राजाओं का राजा प्रभू का प्रभू बाश्चाओं का बाश्चा जिसके अधिकार में सब कुछ है जो भाग्य पलट सकता है इस वक्त आपको अपने नूर से मामूर करें दया करने वाले चंगा करने वाले ये सूराजा तुने अपने पवित्र लहू से इने चंगा किया है शुद किया है तेरी इस प्रजा पर दया द्रिष्टी करने की क्रुपा कर हे पवित्र आत्मा तेरी प्रेरणा पा करिये सब लोग तरी हजूरी में उपस्तित हो जाए मैं तेरा दास तेरे चरणों में इस वक्त इन तमाम लोगों को समर्पित करता हूं अपने धरम प्रांत को धरम परोहितों को धरमा देक्षों को धरम बेनो धरम संगियों को लोकदर्मियों को विश्वासियों को जो तुझे नहीं जानते प्रभु समर्पित करता हूं इनके जीवन में अधिकार लीजिए तेरी महिमा इनके जीवन में हो जाए तू जो सत्य है इनका मार्ग दर्शन कर अपने बचन के द्वारा इने चंगाई प्रदान कर तेरा आत्मा इन पर अधिकार ले रोग शक्तियों बिमारियों से ने अजाद रखे हर प्रकार की तंगी मुसिवत से बद्रूहों के लशकरों से इने अजाद करे और तेरी महिमा इनके जीवन में होती जाए अगर आपके हाथ में कोई भी जीज है जिसे आप चाहते हैं कि वो ब्लेस हो जाए इस वक्त ये प्रातना मैं करूंगा प्रभू के पवित्र नाम से उसके पवित्र सामर्त से ये तेल और जल जो आपकी वेदी पर है या आपके हाथ में है पवित्र लहू बन जाए जहां कहीं छड़का जाए ये शुक का सामर्त उस जगा पर प्रकड़ हो अब प्रभू उन तमाम बद्रूहों के लश्करों को हर प्रकार की बुराई को इस पवित्र जल के द्वारा जला कर राख करें हे प्रभू ये जल और तेल तेरा पवित्र लहू बन जाए इस पर तेरी रूप का दुगना मसा उत्रे जल जीवन का सुरोत है प्रभू ये जहां कहीं भी छड़का जाए उस जगा पर तेरी शान्ती और चंगाई आने पाए ये तेल जो तेरा पवित्र लहू बन गया है बीमारों की उन हड्डियों पर लगाया जाए जो सूप चुकी है जहां पर प्रभू ये सूप चोटे हैं घाओ है धर्द है शरीर में उस जगा पर लगाया जाए और तेरा आत्मा इन पर अधिकार ले तेरे पवित्र लहू से इनको अभिशेक करेने विलेपन कर दे सिर से लेकर पाओ तक तेरी रूका मसा इन के जीवन में परिवार में छाया रहे हमारी प्राथ ना सुन ले हमारे उद्दार करता ये सूप रभू के द्वारा आमे पवित्र परंप्रसाद के आराधना हो स्तुती हो महिमा हो सदा सरवदा पवित्र परंप्रसाद के आराधना हो स्तुती हो महिमा हो सदा सरवदा स्तुती हो महिमा हो सदा सरवदा सदा सरवदा सदा सरवदा सरजुकाएं प्रभुका शिवाद गहन करें सदा सरवदा सदा संदा सदा सदा जोर्दार तालिए बजाए ब्रोगों धन्यवाद दें सभी आशेशों के लिए जोर्दार बोले हलेलुए लुख खुश नहीं है घुश नहीं है अब हुश नहीं है मैंने पूचा कितने लोग खुश नहीं है हमको दुनिया से क्या काम रे हम तो जोगी मसीखे क्या है हमको दुनिया से क्या काम रे हम तो हमको दुनिया से क्या काम रे हम तो जोगी मसीखे वेरागी मसीखे हाँ हमको दुनिया से क्या काम रे हम तो हाँ हमको दुनिया से क्या काम रे हम तो जोगी मसीखे जो जोगी होता है न वो लीन होता है प्रभु में ठीक है लीन होता है जो जोगी होता है उसको किसी से मतलब नहीं होता है प्रभु में यह नि प्रभु का दिवाने बनके गाओ उड्डे बनके मत गाओ दिवाने बनके गाओ ठीक है एक बार और हम को दुनिया से क्या काम दे हम तो जोकी मसी के बैरागी मसी के हातों को ठाके हम तो दुनिया से क्या काम दे हम तो जोकी मसी के तौबा करो राज इश्वर का आया तौबा करो राज इश्वर का आया अब लोहा मारा सलाम जी हम तो जोकी मसी के बैरे हम को दुनिया से क्या काम दे हम तो जोकी मसी जोकी मसी के बैरागी मसी के जोकी मसी के बैरागी मसी के आरे हमको दुनिया से क्या काम दे हम तो जोगी मसी के बोलो प्रभी एस्व मसी के नाम की जाएं